बीजे माई में 2.9 अपडेट आने से पहले आई थिंग आपके मन में कुछ डाउट्स चल रहे होंगे तो वो अभी आगे वीडियो में बिल्कुल भी क्लियर होने वाले हैं जैसे कि मिथिक फॉर्ज वाले ओप्शन में कर आप जाएंगे तो यहां पे जो मिथिक फॉर्ज प आप देख पा रहे हैं यहां पर आपको मट्रियल पैक का ओप्शन देखने को मिल जाता है इसका जो लास्ट डेट है वो भी यहां पर लिखा हुआ है यह अपडेट आपको कब देखने को मिलेगा किस टैम देखने को मिलेगा वो भी डिटेल में पूरा हम आपको एकड़ सकत बताने वाले हैं वीडिओ के अगर आपने तक लाइक नीगे तो लाइक जो कर देना है चैनल पर नहीं हो सबस्क्राइब नहीं है तो भी कर देना तो सबसे पहले कि जान लेते हैं मिथिक फॉर्ज वाले आप्शन में जाद कर यहां पे जो आप लोगे डाउट चल रहे हैं जिसे कि मिथिक फॉर्ज वाले आप्शन में अगर आप जाएंगे तो यहां पे आप देख पा रहे हैं यह सभी जो लेफ्ट में आप redeem section में आ जाएंगे जैसे कि अभी यहाँ पे so कर रहे हैं तो guys वो redeem section में रहेंगे और यहाँ पे कुछ ने rewards add हो जाएंगे और दूसरे जो doubt है guys वो है material pack को लेकर material pack को option अभी यहाँ पे आपको देखने को मिल आए mythic forge के just नीचे तो material pack यहाँ पे 568 UC में मिल जाता है यह I think आपके मन में doubt रहा होगा कि यह रहेगा या फिर रिमूब हो जाएगा तो guys यह material pack को option भी यहाँ पे रहेगा रिमूब नहीं होगा अभी फिलाल यहाँ पे इसका remove होने का कोई भी expiry date यहाँ पे नहीं है यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे आपको फिर से देखने को मिलेगा तो guys इस option में कुछ इस तरह के changes होने वाला है जैसे कि अभी यहाँ यहाँ पे नहीं आने पे यूचिस हो कर रहा है तो यहाँ पे guys यह 568 UC में आने वाला है जैसे वहाँ पे आपको मिलना है 568 UC में एक material और एक paint सेम उसी तरह guys यहाँ पे भी आपको मिलने वाला है मतलब एक week में आप दो material यहाँ से redeem कर पाएंगे 568 UC में यहाँ से redeem कर पाएंगे 568 UC में जो mythic forge के नीचे model पाइक option आता है वहाँ से redeem कर पाएंगे जैसा ही होना चाहिए PUBG Mobile के according अगर जैसा नहीं होता है तो फिर से यहीं पे 969 UC का ही material pack आ जाएगा बढ़ जैस में हिसाब से यहाँ पे changes होने वाला है क्योंकि 28 November को यहाँ पे मारा यह expire हो जाएगा material pack बात के यहाँ पे update की 28 November को ही यहाँ पे update आने वाला है and सुबह से आपको देखने को मिलने लगेगा इसलिए बार तो यहाँ पे iOS ने वाजी मार दी थी मतलब पहले iOS में update आया था उसके वाद राइड में आया था यहाँ पे morning से ही update आना शुरू हो जाएगे तो आपके पास चाहिए iOS device हो चाहिए Android device हो दोनों में इस morning से ही update रोल आउट होना शुरू हो जाएंगे और एक एक करके यहाँ पे दीदे सबको update मिल जाएंगे और आप लोग भी यहाँ पे update कर पाएंगे 28 नॉवंबर को guys यह हमारा expel भी हो रहा है उसी same day पे हमारा एक new 2.9 का update भी आ रहा है इस material pack में जो भी changes guys होगा वो तो मैंने आपको बता ही दिया है तो आप इस बात कर लेते हैं सबसे जादा जो लोग के मन में डॉक चलता है M4 Glacier के बारे में तो जैसे कि आप अभी देख पा रहे है मेरे पास पहले से M4 Glacier है बट जिन लोग के पास नहीं है इस वो लोग यहां पर काफी दब वेट कर रहे हैं Glacier के लिए M4 Glacier के बारे में जो यहां पर हाइप क्रीट हो रही है कि वह प्लासिक क्रेट में आएगी कुछ लोग बोलना है कि कुछ मतलब इस्पिन टाइप की आएगी वहां से वो लोग इसको रिडेम करेंगे आपको क्लासिक क्रेट में नहीं देखने को मिलने वाली है कि यहां पर काफी से लोगों ने बताया है कि M4 Glacier का कुछ मतलब इस्पिन टाइप का है कि मतलब आप उससे यूसी से ओपन कर पाएंगे आप इस अब मुझे भी ऐसा लग रहा है मतलब पहले मुझे ऐसा लग रहा था कि 2.9 में जो है क्लासिक क्रेट में आने वाली है बड़ गाइस अभी फिलाल इस टाइम तो ऐसा बिलकुल भी नहीं लग रहा है यह M4 Glacier आपको क्लासिक क्रेट में देखने को मिलने वाली है यह मतलब आएगी कोई स्पिन टाइप की रहेगी मतलब यूसी से ओपनिंग कर पाएंगे आज है 26 नोवंबर 28 नोवंबर बस दो दिन ही बचे होगे हैं दो दिन बार यहाँ पर अपडेट हमारा रोल आउट हो जाएगा तो गाइस आइथिंग जो भी नॉर्मल से डाउट थे वो आपके बिलकुल भी क्लियर हो गया होंगे तो अगर वीडियो अच्छे लगे हो दोड़ों को लाइक जो कर देना चैनल को नहीं हो सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर देना तो मैं मिलता हूँ अप सिसी तरह की एक नियू निटेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए ठैंक्यू सो मच वॉचिंग अभाई